जैने दोस्तों कैसे आप लोगों में दोस्तों आप सब बहुत अच्छे सोंगे बहुत-बहुत स्वागत है आपके इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में मैं अपने टॉपिक पर बात करने वाला हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले दोस्तों आपके बहुत सांगीता है दोस्तों यह सब के लिए इंप्रटेंट छाहे आप फस्ट्यों में हो आप दोनों के लिए इंप्र उसके लिए इसके अलावा एक स्पेसल यहां पर हम वीडियो डिसकस करने वाले वह बाहुत ही खास होने वाली है घुल बू पत्र वुड का घोशना पत्र इन सारे पॉइंट्स को भी हम इस वीडियो में देखेंगे क्योंकि एक सिक्वेंस वाइज है तो बिएट फस्तियर के लिए तो यह बड़ा अच्छा हो जागा कि वह वैदिक कालिन बौधिक कालिन मुस्लिम कालिन को एक वीडियो में देख ले इसलिए यह मेरा फेबरेट टॉपिक है मेरा फेबरेट पॉइंट्स है मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब भी हम इसको पढ़ते हैं या समझते हैं तो मैं आसा करता हूँ आपको भी समझ आएगा और आपको भी बड़ा मसा आएगा तो दोस्तों दोनों के लिए चाह पागत है इस वीडियो में वैदी कालीन सिक्षा के बारे में जानते हैं तो दोस्तों सबस्वेले देखेंगे कि वैदी कालीन सिक्षा में सिक्षा का अर्थ किसे मारा जाता था वैदी काल में सिक्षा का अर्थ किसे समझा जाता था तो दोस्तों इसका अर्थ है कि जीवन पर ख़एंग के चल्ने मारी प्रक्रिया है मुख के फोक स्था उनको सभ्य बना अच्छा नागरिक बनाना नातिक इनसान मनाना इस तरीके से वैदिक का लिंड शिख्छा में एक मनुस्य जीवन पर अब जीवन शीक्ता रहता है और वो इक आच्छा व्यक्ति बनने की कोशिस कर अब आईए अब ज़रा और वेदिक कारिन को समझेंगे भारती सब्वेतायों संस्कृति को विश्व का सबसे पुरानी सब्वेतायों संस्कृति के नाम से माना जाता है इसमें कोई डाउट नहीं वैदिक सिक्षा पराड़ी दोस्तों पुरे विश्व की सबसे प्राचीन सिक्षा पराड़ी है वेद चार प्रकार के है रिग वेद येजुर वेद और शाम वेद तो वैदिक कालिन सिक्षा का मुख्या अधार क्या था वेद पर अधार क्या था इसलिए हम वैदिक कालिन या वेद की सिक्षा कहते हैं तो वेद की सिक्षा वाली ये कालती और इसका मुख्या अधार क्या वेद चार वेद कितने हैं चार नहीं दोस्तों अब यहां से वैदिकालिन सिक्षा की समय सीमा को देख लेते हैं कि वैदिकालिन सब देता तो है नो डाउट लेकिन फिर भी माना जाता है कि 25Sp लेकि आज मानें 2222 है 223 माइनस करीए उसके पहले भी 25 सो जब 0 इसा पूर्व होता ना उससे पहले के 25 सो से लेकि 500 इसा पूर्व तक के सिक्षा पराड़ी को वैदिकालिन सिक्षा पराड़ी माना जाता है अब 500 के बाद से नहीं मतलब से 500 या 563 के से 1200 तक यह बहुत सिक्षा प्राड़ी मना जाता है इसके बहुत सिक्षा प्राड़ी शूरू हो जाती है आपसे रिक्वेस्ट की भक्ति यहां धर्मित्ता की भाओना, चरित्र का दिर्माळ, वैक्तित्तो का विकास, नागरी के यहां सामाजी कर्ट अब्व्यों का भालन, सामाजी कुछलता की उन्नती, यहां राष्ट संस्कृति का संक्षण और प्रसान, प्राचीन भारत में आप कुछ पॉइंट वाइस देख लेंगे दोस्तों कि वैदिक कालियन सिक्षा के मूखे उद्धेे से क्या हैं पॉइंट वाइस हैं पर समय लेगे तो इस्वर की भक्ति वम धार्मिक्ता को प्रात करना अपने धर्म से जुढना धर्म से लगाव रखना क्योंकि वेदों प व्यक्तित्तु का विकास करना, नागरिक तदा सामाजी करतव योग का पालन करने, योग्यों बनाना, सामाजी कुछलता का विकास करना, और आश्यो संस्क्रिति का सनक्षद अपर साहत करना, यह सारे क्या है दोस्तों, उसी का point wise यहां पर लिख दिया गया है, तो अगर आप अगर यह गुरुकुल प्राणी पर प्रकास चालिए, यह भी आसे सवाल पूचेता है, तो यह इसकी विसेस्ता है दोस्तों वैदिकाली सिक्षा की कि उस समय की सिक्षा गुरुकुल प्राणी में होती थी, गुरुकुल में सिक्षा दी जाती थी, तो रविन्ना टैगोर इस कथन के द्वारा हमारी वैदिक कालिन सिच्य प्राणी की इसे स्ताओं पर प्रकास पड़ता है रविन्य टैगोर जी ने क्या कहा था कि भारति संस्कृति का निर्माड नगरों में नहीं बलकी वन प्रांती आस्रों में हुआ था यह जिए गुरुकुल में हुआ था अब आठवर्स की आयो में वैदिकालिन सिचा का प्राम होती आठ वर्स की आईो में वह गुरु के पास जाता था और वहां पे एक संस्कार होता था जिसे कहा जाता है अपनयन संस्कार ये भी important कई ने पर आप से यही पूछ लेता है कि उपनयन संस्कार किसे कहते Alice deshaak का मतलब क जो चाहते वही सिक्षा दे सकते थे गुरु विद्यार्ती के मानस पिता होते थे वे चात्र को केवल सिक्षा ही नहीं देते बलकि उनके पालन पोजड़ वेस्वुसा आधी का विध्यान रखते जो गुरुकुल के बचे थे वो गुरु जी के साथ रहते थे गुरु जी ही उनके लिए भोजन का इस्तमाई वो सारी चीज़े उनी की विवस्ता करना होता है। तर गुरुकुल विध्याले का भी कारे करते है। तर गुरु के घर का भी कारे करते हैं। गुरुजी खुन उसी गुरुबुल में रहते थे, तो जैसे मैंने बदाए, उप नियन संस्कार काफी इंपोर्डेंड आप से पूछता है, तो हिंदु चौथी इसकी विशेषता है दोस्तों वैदिक काले सिक्षा की कि सिक्षा उचित समय पे सुरू कर दिया जाता था जैसे वैदिक काले सिक्षा का सुभारम बाले काले में ही सुरू में ही कर दिया जाता आज भी ऐसा किया जाता क्योंकि बाले आवस्ता ही सिक्षा की उत्तम आ तो इस आवास्ता में उनकी शिक्षा सुरूख कर दी जाती थी यह उसकी वैदिकालिन शिक्षा की विशेस्ता है पांचवा विशेस्ता की बात करें तो वहवारिक पूर्ण शिक्षा पर बल दिया जाता था मतलब जो शिक्षा है वह वहवारिक होती थी जैसे की वैपार कैस इलाज कैसे करनाती है और वहवारे काफ एक सक्शा होती थी केवल कुस्तकिय नहीं अरठाथ इस व stata रहा बलग है केवल आध्यातमिक जीवन के सार्थ रहट भरतमान जीवन पर ध्यान दिया जाता है वहवारे कोती थी पेक्जाक रााक्टर विय्द यहां पर दोस्तों जैसे जैसे आता गया बाद के वैदी कालीन में जिसे उत्तर वैदी काल कहते हैं तो इस समय की सिक्षा वैवास्ता में कुछ कम यह देखी गई इसी के बाद से दोस्तों बहुत कालीन का जन्म हुआ तो वैदिकाल में उत्तर वैदिकाल की सिक्षा पराणी में काफी अंतर देखा गया, सुर्व में कुछ और था और बाद में धीरे धीर आते हुए कुछ अंतर हो गया, जैसे वैदिकाल पूर्ण रूप से रिगवेद पैधारी था और उत्तर वैदिकाल सारे वेदों की सिक् तो जैसे जैसे उत्तर वैदी काल आते गएं, दोने बहुत के याइन को पार, और टो बसने सो मैंातलकर के खुछ жद्ग खिंता हैं, तो जैसा आपने देखा दोस्तों वैदी कालिन सिक्षा मुखे तक इस पर बल देती थी अध्यात्मिक पे वेदों की सिक्षा पे चरित्र के निर्मार पे एक अच्छा व्यक्सित्तों बनना ब्रहमचरे जीवन जीना विद्यारतियों के लिए वर्तमान जीवन में भी इसका बहुत फायदा है वर्तमान जीवन में भी इसको पॉलो करें पालन करें तो विद्यारति बहुत अच्छा कर सकते हैं वैदिक सिक्षा प्राडी आधिनिक सिक्षा प्राडी के निव का पत्थर है उसे के आधार पर आधिनिक सिक्षा प्राडी का विकास हुआ सच बात तो आज भी समस्त ग्यान विज्यान फोशल और तकनीकों को शिक्षा की पाठचरय में सामिल करते हैं और आज भी हम शिक्षक और शिक्षार्तियों के बीच मदुर संबंद अस्थापित करना चाहते हैं और आधुनिक काल की सिक्षा प्राडी में वैदिक सिक्षा प्राडी में जो अंतर है वह तो विकास के क्रम में होना स्वभाविक है जैसे जैसे विकास होगा विक्सित होगा थोड़ा बहुत तो अंतर आएगा लेकिन आज की जो सिक्षा प्राडी है हम मान सकते हैं कि इसका निव जो है दोस्तो वैदिक सिक्षा पराडी है और वैदिक सिक्षा पराडी में जो हमें चरित्र का विकास जो अध्यात्मिक का विकास जो नैतिकता का विकास हमें बताया गया अगर उसको आज की जीवन में फॉलो करें तो एक देश के लिए विद्यार्ति के लिए राष् यह है वैदिकाली सिक्षा के गुण तो गुण में जो इसकी विशेष्थाएं हैं वही लिख लीजेगा अगर दोस्त की बात करें तो दोस्त की बात में थोड़ा सा कठोर अनुसासन था बच्चों को घर से दूर जाना होता था और उत्तर वैदिकाल में लास्ट में आते आत है इसकी आदर सुदे से क्या है इसकी विशेष्था है क्या है और वर्तमान जीवन में इसकी प्रसांगीता क्या है अब बात करते हैं अब बहुत कालीन सिक्षा के बारे में तो दोस्तों बहुत कालीन सिक्षा वहीं से सुरुवात होती है जहां से वैदिकालीन सिक्षा समा अधिक्षा को हुआ दोस्टों क्योंकि व्यादिक काली सिख्षा में कुछ कमी आ गए थी जैसे कि पसुग को बली देना यहां फिर शुद्र को सिख्षा से वंचित रखना या फिर मैलाओं को कम अधिकार इस तरीके कुछ कमिया आ गए थी, उसी को दूर करने के लिए एक नई सिख्षा प्राडी आई यहाँ पे, जिसको कहते हैं बहुत सिख्षा प्राडी, अब इस समय 563 इस्वी में महात्मा गौतम बुद्ध का अभिभार रोवा, वो यहाँ पे आए, और उन्होंने उक्त दो अभिभार रोवा, उन्होंने जन साधाराण की भासा को अपना आया और उसके परिद्वाम सुरूप एक नई सिख्षा प्राडी सामने आई, इसी को बहुत कालिन सिख्षा प्राडी कहते हैं, वैदि कालिन सिख्षा के बाद से जो महावीर वो बुद्ध के, की जो बहुत if Training से जैसे कि जैसे कि 4 प्राप्ती में जाएथा परदान करना मतलब मं की सखती पराप्त करणा पर करत्र के दोनों कांदी का ईकश्ज करना के हैऐ हम देख लेते हैं कि वैतित्य Timothy स्वारurn विशेस्ता हैं तो जिस तरीके से आपने वैदिक कालिन सिक्षा की विशेस्ता हैं देखी उसी तरह से आपको बहुत कालिन सिक्षा के विशेस्ताओं को समझना है तो बहुत कालिन सिक्षा की विशेस्ताओं को देखें तो बहुत कालिन सिक्षालों दोरा सिक्षा प्राप के टें हां केवल चंडालों के पुत्रों को सिछा आयमे पर फिफट अधिकार नहीं था आप इस में सिक्षा में क्या हों दोस्तों इसमें सबके समान सिछा दी गई चाहिए राजा का पुत्र हो या किसी और-का-पुत्रों सब सब ऐसक है यह हैं तो नहीं के संख्यान यह इसा को सिक्षा का दिया नहीं आगे तरहici कुछ ऐसे प्रटिवंदित विध्याती थे जिने हां विध्यालय के मठो और विहारों में सिक्षा के लिए परवेश नहीं मतला तो कौन कों से जो किसी राजा की नौकरी करता हो जो जेल खाले से भाग कराया हो जिसे राजी की और से दंडिट किया गया हो जिसका कोई अंग या जिसको माता पिता की आग्या विद्या प्रात करने की न हो जैसे पहले विद्या शुरू करने से पहले आपको माता पिता की आग्या लिन थी यह वो लोग है जिने शिक्षा से मना करते जादा अब आई शिक्षा आरंब करने की अवस्था की बात करें आयू की बात करें तो वैदी काली में आपने क्या देखा था 5-8 साل और वैदी काली उन्चिछा में एक प्रमपरा होती थी जिसको उप्रहें संस्कार कहते थे उसी प्रेकास्तों तो इसमें भी एक सिक्षा सुरू करने से पहल जाते थे याद रखिएगा पिछली बार 2022 में एक सवाल पूछा गया था कि केवल स्रमड कहा तक स्रमड की व्याख्या करी स्रमड कूछ दिया गया था तो अगर फिर से पूछता है तो स्रमड किसे कहते हैं वैदी कालिन शिक्षा में जो विद्यार्ती पबच्चे संसकार के बाद शिक्षा सुरू करते हैं उन्हें विद्यार्ती स्रमड सामनेर या नौ सिस्य कहते हैं इस तरीके साब दिखेंगे नए सिस्यों के रूप में उनको बारा वर्स तक अध्यान करना पड़ता था जब वो बीस वर की अवस्ता हो जाते तो भीच्चू के रूप में वो सारफ कर परवेश करते थे ठीक्षा पाने के लिए हर विद्यार्ति को अपने अब इसमें क्या दोस्तों ने सक्राइं पड़ा इसकी और गुछ विसेष़ता हिरी वो पबज्यास क्या होता था कि वैती हैं जिस प्रकार उपनेयन संस्कार किया जाता था उसी प्रकार बहुत सिक्षा में पबज्या या पबज्य संस्कार होने के बाद ही छात्र विद्याले मठों में सिक्षा प्राप्त करने के आधिकारी समझे जाते थे प्रवज्य का आर्थ होता है बाहर जाना इसका तत्वाधेर था कि च्छात्र अपने परिवार से अलग होकर बौध मत में पर्वेश ले बौध ग्रंथ विन्यापतिक की पवज्य संसकार को निल्लकित प्रकार से प्रभासित किया गया है अब इसमें चात क्या करते थे दोस्तों जैसे बाल के सरमुडवा के पीले वस्तर पहन के मक्ठ में भीजवों के चरण पर माथा टेकर त्री पलती मार कर बैठ जाते थे और इस तरह से वो अपनी सिख्चा सुरू करते थे और उन्हें ये उचारण करना पड़ता था बुद् पढ़ाई करेंगे इसके बाद वो बारा साल तक की पढ़ाई करेंगे चीक है बारा साल के बाद दोस्तों जैसे एक नया संसकार होता था जिसे हम उप संपता संसकार कहते हैं अब आट वर्स लेके बारा वर्स तक स्रमण या 960 की रुप में वो विध्या प्राफ करता था 12 वर्ष्ट अब्जेक्ट कर लेने के बाद उप संपता संसकार द्वारा विक्षू के रुप में वो संग में परवेश करता था, इसका मतलब क्या है दोस्तों, जैसे 20 साल मों अगर आप हो गए 12 साल की पढ़ाई कर ली आपने, फिर आप निस्टिंटे आप जाके अपना दि पढ़ाई पून हो जाए उसके बाद, तो इस उप संपता संसकार के बाद भिक्षू सिछा का कारिक्रम 20 वर्ष तक चलता रहता था, उप संपता संसकार एक पक्षे संसकार नहीं, या 16 भिक्षू के सामने होता था, एक भिक्षू स्रमण का परिशय करता उसके बाद अन्य संसकार में सोलव विद्यार्थियों को एक साथ रखके एक उचारल करेगा फिर कोई प्रश्न करेगा इस तरीके से सास्तात्त होता था फिर जब इस निर्णल लिया जाता था कि ये बच्चा उपसंपता संसकार के अधिकारी है कि नहीं आगे इसकी पढ़ाई करनी है कि नहीं दस साल की वह बारह साल की पबच्या के बाद दस वर्श उपसंपता के बाद अब यहां पर देखिए आठ वर्श से प्रारंभ होकर बाई साल तो तीस साल तक उनकी सिक्षा चलती थी इसको पूर्ण सिक्षा माना जाता है अब इनकी कुछ और विश्चा अगर हम देख ले बहुआते है वह खुद से करना होता है व्यं के कुछ नियम साकहारी बहुजन करना सुद्न नकर अंतले करना करना कंव उस्त्त की नियम से कि आपको साधा वश्त्र पहन नहीं पहनने ज्वैलरी नहीं पहनना है महांगी वश्चा नहीं Public C that सिंग कुछ अतली नियक तो जी विलियों को समात नहीं करेंगे अभी तो बहुत पढ़ना है तो फिर यहां पर एक टॉपिक आपका खिल देलो बहुत काली सिक्षा में कुछ गुड़ पाए जाते हैं जैसे कि यह प्रतेक व्रक्तियों के लिए सिक्षा थी इसमें कोई डाउट नहीं सिवाए चंडालों को यह महिलाओं के लिए भी सिक्षा दिया गया इसकी गुड़ है किसी जाती वर्टिक करने वालों को सिक्षा पाने का अधिकार नहीं था इससे क्या होगा इससे समाज में अच्छा संदेज जाएगा ठीक है पबज्या होने के बाद नवभिक्शू अध्यात्मी गुरू का अचेयंग करते थे उसके दिर्देश में वो पूण सिख्षा पराद करते थे शिद्ध विवहारिक प्रामचार का सर्वधिक बल दिया जाता था जिसके गुरु अनेक सेवाकारे करने पर अपराद होने की दसा में विद्धार्ती अफराद बोद करते हों दंड के लिए अच्छे बालक कहां मिलेंगे आजकल आजकल तो कहने में वीडियो को लाइक भी नहीं करते हैं अरे कोई वात ने चली आई योग्यता परदर्शन के अनुसार विच्चु अपने भी नस्तर की सिख्षा दी जाती थी विद्ध्याति सम्मू में रखे सिख्षा प्राप करत अगर हम इसको वर्तमान जीवन में भी कर ले तो विद्ध्यारतियों के लिए कितना फाइदा होगा बहुत सिख्षा दस सिख्षा प्रयाणी अर्था दस पद आज भी पूर्यता उप्योगिता सार्तक है इन दस आदर्सों को छात के द्वारा यदि पालन किया जाता है तो वर्तमान समय में संप्रताइक वातावरण भरस्ट आच्रण मादग पदार्थों का प्रचन जूट बोलना दूसरों के निंदा करना आदिस्वता ही समाप्थ हो जाएंगे निर्वाड़ हो जाएंगे के मतलब अगर हम बहुत काली सिक्षा की जो गुड़ थे जो विस्ष जाएंगे तो यह इसके लिए वर्तमान जीवन इसकी बहुत अच्छी उप्योगिता है प्रसांगिता है बहुत काल का प्रचली चात्रा थ्यापक संबंद यदि पूनर्ट जीवत किया जाता है तो वर्तमान सिक्षा संथा अधीन होने वाली हरताल बन उपद्राव जो बह ले बहुत कालिन सीक्षा समात होता है तो यह से हमारे सुरूता है मुश्लिम कालिनसीक्षा बतलां से कालिन sf mock मद्रेक। पारिक शिख्षा राष्ट्री सिख्षा का समरक्षन पर सार यह सारी इसके गूर्ध हो गए ठीक है जैसे जैसे उत्तर वैदिक काल आता गया इसमें दोज आते गया जैसे कि बली देना शुद्रों को सिख्षा से मुफ्त रखना महिलाओं को सिख्षा पर कम अधिकार देना इसी कम्यों को दूर करते हैं महावीर बुद्ध जी ने एक नहीं सिख्षा प्राणाई की शुरुआत करें जिसे हम बहुत सिख्षा कहते हैं बहुत सिख्षा की अधिकी बात करें तो पीछे 600 वर्स इसापुर्व से लेके माना जाता है 1200 इसवी तक तो अब इसमें क्या थ सिख्षा करने से पहले जो संस्कार के बच नहीं संस्कार तक लिए डायाराही अगे कितना चलेगा कितना अच्छा लिखेंगे धिलाल do the 컨ड मस्लीम काली्ट सिख्षा को जाने मुस्लिम काल में भी विद्या का आदर करते थे विद्वान का प्रसार करना अपना धारविक करता बे समझते थे मुस्लिम सिक्षा का रूप नीजी था राज सरकार के नियंद्रण में नहीं था मस्जिदों में मौल भी दुवारा शिक्षा परदान की जाती थी और आसपास धनी मुस्लमान अस्थान देकर साइधा डेकर जिसे मुस्लिम काली सिक्षा में बस हीं समझ लिजिए कि 12.17.17 साल करके अब इसमें क्या था इसमें जो धनी व्यक्ति थे वो किसी ने जमीन दे दिया किसी ने पैसा दे दिया इस तरीके सा अपने मस्जिद बना ली मदर्शा बना लिया और वहां पे अपने सिक्षा सुरू करती है क्लाइद में सिक्षा में मुष्ट की इन थे इसे हम मक्तब या मदर्षा कहते हैं मक्तब का मतलब जैसी बेसिक की सिख्षा है मदर्सा मतलब उसके बाद संस्ताहों में 시청 कॉछ associates हुएं मुषलिम कार्ण की सिख्षा के बाण के साथ we वैदिक कालिन में कौन सा रस्मता परिवेस के लिए परिवेस के लिए उपनियन रस्मता, बाध कालि में परिवेस के लिए कौन सा रस्मता बाध कालि में पबज्या संसकाल, मुस्लिम कालिन में इसको बिसमिल्ला रस्म कहते हैं, चरी, मक्तब मस्जिदों से जुड़े होते थे और मस्जिद के मौलवी सहाब की मक्तब के सिक्षण का कारे करते थे मक्तब में बालक को सब्द ग्यान के तधार्मी प्रातना सिखाई या दी थी मक्तब की सिक्षा पूरी करते साथ मदर्से में पर्वेस लेते मदर्सों में विविल्द सींधियों में कि विद्वान शिक्षक नियमी तुर्प सों सिक्षण का खारे करते थे मकतब के बाद बनर्सें में ओा जाएंगे और ये जो всем जा रस्म है पसी मोलबी सहाब कवास कुछ की आयते पढ़ाते थे अगर वो बच्छा आयत नहीं पड़ पाता है। उसे बस के दोस्त हैं साथ हैं वह प्रगतियाद हो उन्होंने ये पेज एज़िटीज वज़िए था मुझे बड़ा अच्छा लगा तो मैंने का एज़िटीज लिख देते हैं और उनको क्रेडिक दे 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 तो इल्म और तालीम का मतलब इल्म का मतलब ग्यान से है और तालीम का प्रगता के सब्स ग्यान और उपदेश सिक्चा तता योगएता जैसे उल्म और वही संबंधें जो विद्यार सिख्चा में है इल्म वह है जो इस्लाम धर्म के पवित्यक्रांद कुरांसरीब से मनुर्ण फिंस को मौक्ष प्राप्त करने के और चिंग कर्म के रूप में स इसके बाद हमारा क्या होता है दोस्तों अलोकिक जीवन की मतलब जो हमारा उदेश से वह प्राप करते हैं इल्म क्या है ग्यान है जिसे हम जीते हैं यह दूसरों कहने की पुरी बात है यहां तक बात समझ में आगे अब मुस्लिम कालीन की अगरम सिक्षण परदिती की बात कर जाता था चात्रों को स्वा ध्याई विदी से ग्यान क्राप करने के लिए प्रोच साहिट किया जाता था चात्रों की उपस्तिती में बड़ी चात्रों और योगे चात्रों की छोटी काद्चा में पढ़ने इसमें क्या होता था जिसे जो बड़े चात्र है अगर वो योग बात करें तो यह एक drawback रहा है थोड़ी सी कमी रही है मुसल्मानों में इसलामिक शिक्षा के बात करें क्योंकि यह एक drawback यहां पर रहा है मुसलिव गाली सीक्षा में सायनिक सीक्षा भी रखा गया क्योंकि उन्हें युद्ध लड़ना था सासको था तू उसको रख्षा करना इन सारे चीज़ें के लिए युद्ध सायनिक सीक्षा का भी बल दिया गया ठीक है तो यह सारी दोस्तों विस समाज में आगे मोटा-मोटी बात है मिला रसम क्या होता है इल्म और तालीम क्या होता है कब पड़ाय सुरू होती है ठीक है और निसुल्ग सुक्षा होती है बस यह थोड़ी सी बात हो गई हिनके उद्ध्य से वही होंगे नहितिक जीवन चेटर का विकास अचा अच्छब धर्म का प्रचार तो सभी सिक्षाओं कालीन सिक्षाओं में हुआ वैदी कालीन बौधी कालीन या मुस्लिव कालीन धर्म का प्रचार स्रेश्ट माना गया हर एक कालीन ठीक है तो यह हो गई complete इन तीनों सिक्षाओं के बारे में अब इसके बाद से जो next unit प्राश्य परचार आगे की सुरुवात करें तो अब यहां पेग चीज़ करिए अब तक जो आपने पढ़ा है तीनों कालीन सिक्षाओं वह चाहें बीएट फरस्टेर में हो यह सब के लिए कौमन है यह सब को पढ़ना था बीएट फस्टेर को भी पढ़ना था और सेकेंडि को पढ़ना है और यहां से दूसरा यह काफी पॉटिल है अब तक जो आपने मुस्लिम कालीन वैदिक कालीन और बहुदी कालीन पढ़ा इसको बस समझने की जरूरत दोस्तों इससे कम से कम आपको पंदर से बीस नमर का सवाल आपको देखने को मिल जाएगा ठीक तो आप ज से कम करेंगे से को जाने सिक्छा बेवस्ता को बने रहे सकते है वाकि जाना चाहते है तो यह तक बात होगय केवल फॉर से क्षा करते हैं आपके knocks को सपा हम है इसे में एडिकेशा इन प्री इंडिपेंडेंट एरा को देखना है मतलब आज आती से पहले सिक्षा वे वह सता थी जब अंग्रेज लेते थे तो उसमें कुछ सिक्षा के काई करा है उसे पढ़ना है इसमें एक और आगे इसको समझने की कोशिश करें तो देखिए प्राश्य पस्चात विवाद कब शुरुआ 1813 इस्वी में शुरुआ वास्तों में 1813 इस्वी में क्या हुआ इस्ट इंडिया कंपनी जो थी भारत में तो 1813 का मतलब अंग्रेज तो भारत में एक कंपनी जिसको कहते थे इस्ट इंडिया कंपनी तो इस्ट इंडिया कंपनी का क्या अधिकार रहेगा इस्ट इंडिया कंपनी भारत में क्या क्या कारे करेगी यह ब्रिटीश पार्लेमेंट से उसे एक आग्या पत्र दिया जाता था वह आग्या पत्र हर 20 साल के बाद उसको रिन्यों होता था जिस के आग्या पत्र का रिण्व करने के लिए और भारत की सिख्षा बदलने के लिए हम कुछ खरच करेंगे क्यों करेंगे क्योंकि उनको यहां पर अंग्रेजी बोलने वाले मजदूर या फिर उनको इस तरीके के लोग चाहिए थे मतलब वो भारत को अपने तरीके से अपने सोच के अनुसास को ढालना चाहते थे इसलिए वो चाहते थे कि भारत में अंग्रेजी सिक्षा का प्रशार हो और इसाई धर्म का प्रश जैसे कि चार्ल्स ग्रांट और विल्बर फोर्स यह जो विचारत थे वह अठारा सो तेरा सो बीस सल पहले जब आग्या पत्र आया था तो उसमें भी इन्होंने कहा था कि कंपनी को आदेश दीजिए कि वह मिस्तरी सिस्कूल खोले और इसाई धर्म का परचार करें लेकिन इससे बीस सल पहले का मतलब 1793 तो 1793 में यह आग्या नहीं दी गई तो इस बार 1813 में आग्या पत्र जब पारलेमेंट में आया पुंद्रावर्तन के लिए रिन्यू के लिए तो 1813 में यह आग्या पत्र रखा गया तो चार्ल्स और इसनोंने समर्षक आग्या पत्र में एक धारा इसमें जोड दिया गए और उस धारा को धारा 43 कहते हैं और धारा 43 में क्या लिखा गया था, लिखा गया था कि साहित्त Kin 123 के लिए और समुद्धी के लिए और भारतिय хорош को साहित्य और भारती विद्वान दो सब्द्याद रखेगा तो साहित्य के पुनर्थार और समुनति के लिए और भारत के विद्वानों को प्रोसाहित करने के लिए और भारत के ब्रिटीस प्रदेशों के निवेशियों में विद्वानों के ज्यान का प्रसार और विकास करने क के लिए प्रती वर्ष कम से कम एक लाख रुपय का धनरासी प्रिथक रखी जाएगी और वयकर जाएगी तो ब्रिडिक्त पुर्थार की और भारती विद्वानों को प्रोसरहाल के लिए अब पैसे खर्च करें अब यहीं से वो विबाद शुरू हो गया जिस विबाद को हम प्राचे पस्चात विबाद कहते हैं अठारा सो तेरह की अग्यापुत की धारा तैतालिस में भारती की सिक्षा के दाइतों कॉंपनी को सौप दिया गया तता यहादिश दिया गया कि भारती सिक्षा पर प्रतिवर्स एक लाग रुपए की धनरासी वया की जाएगी परंतु उक्तधारा में यह असपश्ट नहीं कर T Israeli पर अनीन विया लुक्तित है फ़ारती सिक्षा पर खर्च जाएगी कि अंग्रेजी शिक्षा पर हमक्त नहीं थी तो यहीं से नया विवाद हो गया पराठ्य विवाद पराठ्य पाश्चा कोयी यह सोचझते नहीं या एक लाख रुपए खर्च करने को प्राइप कंपनी के करम्चारीonds में विवाद वुपन हो गया इस विवाद को ही प्राच्य पस्चात विवाद analyzing दी जाती है विवाद भाग लेने वारे दो प्रमुख दल प्राच्य वाधी और पस्चात वाधी थे अब प्राच्य वाधी में कौन दोस्तों जो इस इंडिया कंपनी के पुराने और अनभवी कर्मचारी थे वो प्राच्यवादियों में आते थे ठीक है जिसमें प्रमुख वारेंद हासिंट जॉन एथन डंकन और कलकत्ता मदरास और बानारस विद्वाद करें इन्होंने अस्तापना करी थी तो यह प्राच राच्यवादियों के पक्ष में यह थी ठीक है इन सद्यों से की समीधी में किमे मंत्री एचेन विल्सन ठाथ बंगाल के सिक्षा सरु उलेखनी यह यह लोग क्या थे दोस्तों प्राच्यवादि थे मतलब इंडियान भारती सिक्षा को प्रमोट करके थे इनकी मांग क्या दोस्तों प्राच्यवादी के दल का रोप था कि अंग्रेजी भासा और पश्चाद ग्यार की सिक्षा राजनेतिक उद्देश सिप्रेरी थे उनका कहना था कि अंग्रेजी पढ़ा कर कलर गुद्पन होंगे जो अंग्रेजी सासर का समर्थल करेंगे और कम खर्च पर कि प्राच्यवादी उनका माना था कि भारत की अपनी विचार था कि प्राच्य सिक्षा प्राड़ी है मतलब खतम हो चुकी है इसे पुनर जेवित नहीं किया जा सकता इसके साथ ही साथ उन्हों ने यह भी कहा कि अर्भी फारसी और संस्क्रिट के साहितों को पूरातन और निर्थक बता बातों के अलावा किसी तरह का उप्योगी ग्यान नहीं किया जा सकता उन्होंने कहा था कि यह जो तीन भासाइब बताई जैसे अर्भी फार्शी संस्कृत इन्हें बताया कि यह दोस्तों क्या निरार्था के इसका कोई मतलब नहीं है और पश्चात बाद यह कहते थे कि भारत की मांसिक के लिए अंगर की मातियम के और पशंचत ज्क्ट ग्यान जोगिour करना अतीयंते ही कि उनको मानना था कि भारत को विकास करना है तो एग्ला ल는지 के शिचिछा धीजिए उनकका यह प्योगना पर कई यह लग रहा हो पर नहीं पढ़ा जाते हैं आप जैसे आप अंग्रेजी सिखने बाद आपने इंग्ली सेंवेड इसके इंग्ली नहीं सबूच् dispers नहीं कुछrese में उत्छ इquitoonstirm You बाबू बर्ग की अस्थापना कर सके जो वह अंग्रेज ब्रिटिस यूके में बैठके आपको यहां पर कमांड दे सके और आपसे नोकरी करा सके इसलिए उनको नौकर चाहिए ठिक अब यह बढ़ता गया बढ़ता गया चलता गया हल नहीं हुआ तक यह विवाद, शहल नहीं हुआ था, विवाद नहीं हुआ था, यहां से एक अंट्रि होती है मैकाले सिर जांटिया होती है मैकाले की, तो अब यहां प devices कॉति है तक अब का थी द्विया मैं काले कॉन था 10.1854 को लॉर्ड मेकाले ने गवर्नल जनरल की काउंसलिंग में कानूनी सदस्य की रूप में पदारपड किया, कानूनी सदस्य की रूप में परिवेश किया, उस समय तक प्राच्य पस्चात विवाद उगरतम सीमा पर पहुंच चुका था, बैटिंग को बैटिंग कौन दे गवर्नर जनरल उस समय के लौड बैटि, लौड विलियम बैंटिंग ठीक है, उस समय के गवर्नर जनरल, वह यह मानते थे कि मेकाले जो एक प्रेस्टेंड विद्वान है और एक अच्छा वक्ता भी है, अच्छे वकील भी है, लॉयर है, तो वह इस विवाद को समाप्त कर सकते हैं हैं, इस विचार से उन्होंने बंगाल की लोगसिक्षा समिती की सभापति के रुपे उनको नियुकत कर दिये, जैसे सिख्षा मंतरी होते है उसने सरोपत हम क्या किया, दोनों धाराओं को अच्छे से पढ़ा, दोनों दलों से बात करी, उसके बाद उसने दोस्तों तर्कपुर और बलवती भासा में अपने तर्कपुर मते एक लॉजिकल रिजर में उन्हें लॉड वीडियम बैटिंग के पास 1835 इस्वी में अपना पत्र दे दिया जिसे हम बैटि यह मैकाले का विब्रण पत्र कहते हैं, पूरा अध्यान करने के बाद उन्होंने 1835 में क्या किया, उन्होंने एक पत्र दे दिया जिसे हम मैकाले का विब्रण पत्र कहते हैं, अब यहां पे जहां से सुनेगा, विब्रण पत्र में उन्हों कपप चलिया और मैकाले को भारत में अंग्रेजी सिख्छा का जनक कहा जाता है अगर आप सर्च करेंगे या कहीं भी पढ़ेंगे तो अंग्रेजी साहित को भी समलिद किया जा सकता है मैकाला ने गया दिया कि साहित का मतलब यह नहीं कि आपको अंग्रेजी पे खर्च करना पड़ेगा और भारते विद्वानों में उन्होंने कहा कि केवल मुसलमान मौलवी या संसित्क पंडित के अलावा अंग्रेजी भा निज कि वहां पे हार हो गई पस चाद यजीत हो यह दित यह आई से पहले उसनों पैद्ग है उसको निग्लेजी के पक्ष में में तर्क क्या त सकऍधा कि इसको लेकित अर्भी और कि तुलना में अंग्रेजी अधिव उपयोगी और वहवारिक है क्योंकि यह नहीं नमीन ग्यान की कुंजी उसने दूसरा तर्क दिया था कि लेटिन और युनानी भासाओं से इंग्लेंड और पस्चिमी यूरोप की भासाओं के रूप पतर हुआ जैसे उन्होंने माना था क युनानी इन भासाओं में अंग्रेजी देने के बाद उनका ज्यादा फाइदा हुआ तो इसलिए भारत में भी अंग्रेजी देने के बाद ज्यादा फाइदा हुआ अंग्रेजी इस देश के सासकों की भासा है उनको लगता था कि वही सासक है तो उनकी भासा है इसलिए अंग्रेजी पर खर्च करना चाहिए और उन्हें उच वर्ग द्वारा बुल जाती है तो उस समय जो उच वर्ग के लोग थे जो ज्यादा पढ़े लिके थे वह अंग्रेजी को मानते थे और भारतवासी अरब और संस्क्रित की सिक्षा की उपेच्छा अंग्रेजी को अधि पर रूची और विचारो और नयतिकता और विद्वल से अंग्रेज होंगे मैकाले का यह जो कोट सानव उसको ध्यान रगेगा मैकाले ने कहा था कि हम अंग्रेजी सिक्षा से ऐसे लोगों को यहां पर पैदा कर सकते हैं ऐसे लोगों की बना जो वह है तो इंडियन वह रक तकालिए प्रभाव यह पढ़ा कि पढ़ा कि पहले की कम्पनी के सभी इस उजाव के अधार पर चिक्षा निति की घोश्रा गर दिगई सुदि भता कि लिखे की कुसे आदार पर जो विल्यम बैटिंग थे उन्होंने गोश्णा पत्र बता दिया कि ठीक इस आदार पर पैसे को एक लाग रुपे को खर्च करिए एक चीज़ और यहां पर ध्यान रखिए लॉड मेकाले के बारे में भारत में भी अलग-अलग विचार है दो विचार है भारती सि जो सिक्षा नहीं थी थी वो एक पत परदर्सक है तो उसी के कार भारती सिक्षा प्राड़ी आज विच्व की प्राड़ी के तरफ आगे बढ़ पाया तो लोगों को अलग-अलग मत है कुछ मांते हैं कि इन्होंने हमारी हिंदी सिक्षा को खराब कर दी अंग्रेजी हमें अग्रेजी सिक्षा से जोड़ा और देज दुनिया के तरफ आगे बढ़ा तो यह अलग-अलग मत हो सकते हैं हमें एक्जाम में दिखना है और समझना है अब विवात का अंत क्या हुआ 1835 में अगर मेकाले ने दे दिया तो क्या 1835 में विवात का अंत हो गया विवात का अंत कब हो 1849 में वा कैसे हुआ बैटिंग की विज्यपति यदि सरकार सिक्षा-णीथी सुनिष्चिद दिशा-परतान के प्रंथु-प्राच्छ चैप पस्षाद्विवात का अंत नहीं ह जाते हैं यह नए गवर्णन जलके पत को ग्रहण किया अब उससे में पश्चात पिवन का अध्यान गंभीर रूप हो गया ठीक फिर जो थे यह अपना अंदोलन स्थागित कर देंगे इसी आधार पर उसने 24 नमबर 1849 को अपना वीवर्ण प्रकासित किया मैं और वीवर्ण पत्र में क्या लिखा आप देखिएगा फिर उसके बाद यह विबाद अंत हो जाता है फिर शायद हमारी वीडियो भी अंत हो जाएगा तो व यह उसके कोई नुक्सान नहीं करेगा उसको जितनी सहायता दी जाती है उसको उतनी सहायचा दी जाएगी और पहले सहायता परचाप्राच्यवादियों को दी जाएगी पहले सहायता देसी विद्यालों को दी जाएगी उसके बाद अंगरेजी को दी जाएगी और दोस्तो देशी विद्यालों में सिख्षा प्राप करने चात्रों को एक चोथाई चात्रों को छात्विर्थी भी दी जाएगी लॉप आफलेंड ने कहा क्योंकि विवाद समाप्त करना था लोग बड़े उग्र हो गये योग धापकों को आर्थिक सहायता था अधिक वेतन और उनके क प्राप आपको पैसे मिलते हैं वो तो मिलेंगे ही मिलेंगे उसके अलावा आपको 31,000 और मिरेंगे उसकी इस घोड़ना से प्राच्यवादी प्रसंद हो गया फल सरूप लंबे समय से चला आ रहा या विवाद समाप्थ हो गया और डॉक्टर एल एन मुखर जी ने लिखा कि लॉक ऑकलेंट को इस बात का अभिमान था कि इसने 31,000 रुपए प्रती वर्ष की मामली र अभीबात कैसे अंतुआ इसके कारण क्या थे इसका प्रभाव क्या था आप सब यहां से लिख सकते हैं बात समझ में आ गई चलिए बात समझ में आ गई हो तो यहां पर एक समाप्त होता है एक क्वाइंट जोस्तो जो अकसर पूछ लेता है वो सिछ्छा में निष्यानन सि तो फिल्ट्रेशन थीरी किस ने दिया था तो फिल्ट्रेशन then सिख्षा के प्रसार को सरल यम सुविधायुक्त बनाने की दृष्टी से तत्कालिन सिख्षा निद्धी में सिधान को स्विकार कर लिया गया। इस सिधान से उनका ताथ पढ़ता था कि जन्व समूहों तक सिख्षा उपर के प्रभावी वर्गों से सिख्षित होकर लोगों च्छंकर नीचे तक पहुंच जाना चाहिए उनका इसी को यहां तक यहां पर समाप्त होता है अब हम आएंगे वुड का घोष्णा पत्र में चलेंगे विबाद शुरू का बुआ था अठारा सो तेरह में शुरू क्यों होगा था क्योंकि उसमें कंपनी के लाइसेंस को रिन्यू करना था ठीक और कंपनी का लाइसेंस कितने साल के बा यह विबाद कब तक चला था मैकाले कंव आये था मैकाले न अपने विबड़ पत्र्का दिया था ठीक उत चीजें पीर उसके ठीक 20 साल के बाद उस अगया पत्र को फिर से लीन्यू करने का टाइम आ गया अठारा सो तीर помooky conscious रिन्यू करने कि ना हो कि बवाल हो जाए और फिर बीस सालों तो कि ये कारिकरम चलता रहे तो तो चलता रहे तो फिर इसलिए बड़ा ही सावधानी से ये नई सिख्छा नई आग्यापत्र की घोशना होई और उसमें उससे पहले ही गुड ने घोशनापतर जो दिया वसुर बड़े सुझा होती है तो उसको हम देखेंगे तो अब फिर बीस साल के बाद 1830 में कंपनी को ब्रिटीज सरकार की ओर से एक आग्यापत्र प्राप्त कुआ जिसके कारण कंपनी के प्रसासन वह विधान में कुछ महत्तपूर्ण आवास्यक परवर्तन किये गए इस प्रकार कंपनी को चलाएगी और से शिक्षा समधी फिर और से नया सिख्ठा समझन पत्र आया इस फिर न पत्र को वुड का भोशन पत्र का और сложно ACT के कारण भारतने शिक्षा और सासाफ़ार अपनी कंपनी के उपर रखा कि पूरी जो शिख्षित करना कंपनी की प्रात्मिक देश से हैं मतलब देखा कितना दबाव में आ गया थे ला क्योंकि विवाद बहुत बड़ा हो गया था ठीक अच्छा एक और चीज़ है उस्तों गुड का घोष्णा पत्र कब आया अठारा सो चौन में और भारते सब्सक्राइब के अस्थापना कभी अठारा सो पचासी में यह वह दौर था जब अंग्रोजों अंग्रेजों के खिलाफ हमने बगावात शुरू कर देती हम अब उनकी बातों को हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे मतलब वह नहीं अब हम अपनी बाते शुरू करने शुरू कर है लेकिन अब कहते हैं कि यह नहीं आवस्या कैसा है क्योंकि दवाव एंग्योपुरा आ गया तो उसी के बाद जो वुड थे उन्हेंने कुछ सुझाओ दिये कि भारत के सिक्षा में यह चीज़े होनी चाहिए थी और सवाल भी आपसे यही पूछता है कि वुड के कुष् प्रसाशनिक शंता का भी विकास किया जा सके इसे कुषलयम योगिक्रावचारी शाषन को मिलेंगे जिससे प्रसाशन सुबड़नी चले पहला सिक्षा का उन्हों ने उद्धेश के बताया कि सिक्षा के माध्यम में अंग्रेजी के साथ-साथ अन्य भारति भासाओं को भी सिक्षा का माध्यम बनाया जाए ठीक है अंग्रेजी उच्छा विज्ञान वह पच्चात साहिति के जानने की आवस्टेक्टी तो इसलिए माना कि आपको मात्र भासा में भी पढ़ाया जाएगा और अंग्रेजी में भी पढ़ाया जाएगा उन्होंने यह सुझाओ दिया औ में दोस्तों हर प्रांद में जन सिक्षा विभाग की अस्थापना की जाए इसके अधर जल्द सिक्षा संचालक होंगे मतलब तकी प्रमुख सुझाओ यह था कि अब उच्छी सिक्षा के लिए मुंबई तया कलकत्ता में लंदन के समान विश्विद्याला की अस्थापना कि प्रभाव पढ़ा क्या प्रभाव पढ़ा दोस्तों इस सबी प्रांटों में सहायक अनुदान प्राड़ी का सुबारम्भ हो गया अनुदान लगे सहायता मिलें लगी जिए सिख्षा विआस्थापना होने लगी और 1877 में कोलकत्ता और मुंबई विश्विद्याला की स्थापना वह इसके ततकालिन प्रभाव हुए दिरिग्रिकालिन प्रभाव हुए कि शिक्षा राज जी का दाइट तो माना जानने लगा तता राज जी के नियंतरण में हो गई इसको सिक्षा को करेगी इससे पहले तो कंपणी मदद करती थी लिए अभी तोटली कंट्रोल में आ गया कि जो भी वहाँ पे गवर्नर होगा जो भी वहाँ पर राजियों गे अधिकारी होगे वह इसको कंट्रोल करेंगे उनकी जिम्मेदारी या कि उन्हों एजुकेशन दे इसक्षा पाठर चर्या पस्चात घ्यान विज्ञान का विश्तार हुआ उच्छी शिक्षा के माद्यम अंग्रेजी और प्राट्मिक सिक्षा की मादम मात्रभासा रखी गई क्रम्बद विश्च्विद्यालों का निर्यंतर हुआ मतलब क्रमबद विद्याले एक से पांस आपसे विदा लेते हैं अलविदा लेते हैं तो इस वीडियो में फिला इतना ही था हमने क्या क्या देखा दोस्तों संपूर्ण देखा मतलब सोचिये ना कितना अच्छा मज़ा आया इसको पढ़के मुझे परसनली बड़ा मज़ा है यसे हमने वैदिक कालीन से सुरू करी फिर बहुत कालीन देखा फिर मुस्लिम कालीन सिक्षा फिर अजुकेशन प्री कॉलनेल एरा फिर उन्होंने क्या सारी चीज़े करी हमने वह सारी चीज़ दी अब यहां पर देखिए दोस्तों अब 1854 इसी के बाद नई गया दो चीज़े आपको पढ़नी है वह पढ़नी ह जलाया है तो कि अगले वीडियोे में इसको करेंगा आप इसको जरूर देखिएंगा आप कर नहीं पर Подोसा के ल करेंगा डिए गदी беспjaz whole यह आपको पसंद आएगा टीक है तो प्लीज मीं सॉस्रा पर लिकर दीजेगा आए च्शर कर दीजिगा नहीं दूरातित कर को श ये हमारा साथ आपका बना रहेगा अगले वीडियों में अन्य टॉपिक के साथ अगले वीडियों में हम देखेंगे बारतिय सिक्छा अंदोलन और व्रदा सिक्छा योचरण और गोखले भी इन तो पाइंट को देखेंगे फिर हम उसके बाद अगले पाउंट्स में की बार दोस्तों